नमस्कार सिक्षार्थियों, मैं डॉक्टर किरनलता डंगवाल, शिक्षा सास्त्र विभाद, लखनव विश्विद्याले लखनव से N.I.O.S के स्टूडियों में आपका स्वागत करती हूँ. आज आपसे चर्चा का विशे रहेगा कि बच्चों के विकास में पर्यावरण की भूमिका. जब हम बच्चों की बात करते हैं, बच्चे यानि की जिनका आयू वर्ग 6 से लेकर 8 वर्श तक होता है, किस प्रकार से उनका विकास होता है, किस प्रकार से वो विकास की गती होती है, इसके विशह में चर्चा करेंगे विकास एक अविरल प्रक्रिया है, जो बालक में निरंतर चलती रहती है ये विकास शारिरिक, भाषागत, संग्यानात्मक, क्रियात्मक, वो सामाजिक होता है जब हम विकास की बात करते हैं, तो ये विकास बच्चों में 6 से लेके 8 वर्ष तक की आयूग के लिए हम बात करते हैं ये प्रक्रिया बच्चों में जन्म से पूरू से प्रारंब होकर, विभिन अवस्थाओं से होती हुई प्रोढ़ा वस्ता तक चलती है चलिए अब बात करते हैं बाल विकास में परियावरण का क्या योगदान होता है मानों के चारों और व्याप्त, भौतिक एवं सांस्कृतिक दशाओं का संपूर्ण योग जो उसे प्रभावित करता है वो परियावरण कहलाता है मनों वैज्यानिक द्रिष्टी से बालक के विकास पर अनुवानशिक्ता और परियावरण दोनों का ही प्रभाव पढ़ता है परन्त बालक के व्यक्तित्यों के विकास पर अनुवानशिक्ता से कहीं अधिक प्रभाव वातावरण का पढ़ता है जैसा कि हम देख सकते हैं कि दोनों ही ऐसे तत्तों हैं जो कि बच्चे के विकास को कहीं न कहीं प्रभावित करते हैं लेकिन जिस प्रकार का परिवारन उसको मिलता है वो उसको अधिक प्रभावित करता है अनुवानशिक्ता की विशेष्टाएं पारिवारिक प्रिष्ट भूमी से प्रभावित होती हैं जिस प्रकार का परिवार होता है, जिस प्रकार से परिवार का परियावरण होता है ये सारी चीजें बच्चों को कहीं न कहीं प्रभावित करती हैं जन्मजात संसकारों और अनुवान्शिक्ता की विशेष्टाओं में परियावरण द्वारा संचोधन, परिवर्तन और परिस्कार किया जा सकता है परियावरण द्वारा बालक के विकास पर बहुत प्रभाव पड़ता है जिससे वो स्वाभाविक परियावरन के क्रियाओं और अपने व्यहवार में सामंजस से इस्थापित कर पाता है, जो कि उसके विकास के लिए एक बहुत ही महत्वपून कड़ी होती है। अनुकूल वातावरन प्रधान करें, जिससे कि वो एक सही दिशा में प्रगति कर सके और उन्नती कर सके। परियावरण को जानने से पहले या परियावरण का बच्चों पर क्या प्रभाव पड़ता है, इसको जानने से पूर वे जानना आवशक है कि परियावरण कितने तरह के होते हैं, कौन-कौन से ऐसे परियावरण के प्रकार हैं, जो कि बच्चों को प्रभावित करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं प्राकृतिक या भौतिक परियावरण की अब आप देखें कि भौतिक परियावरण या प्राकृतिक परियावरण जो कि हमारे आसपास जितना भी जो भी शक्तियां हैं संपोन प्रकृति की वे सभी शक्तियां क्रियाएं तथा तत्व जो कुछ हमा बालक को कहीं न कहीं प्रभावित करती हैं तो इसके अलाव जो प्रतम प्रकार है परियावरण का वो प्राकृतिक परियावरण अब हम प्राकृतिक परियावरण के अगर तत्तों को देखें तो ये तीन तरह के तत्तों होते हैं इसमें जैसे कि पहला होता है भौतिक तत्यो समू, दूसरा है उर्जा तत्यो समू, तीसरा है इसमें जैव तत्यो समू, जब हम भौतिक तत्यो समू की बात करते हैं, तो जो भी हमारे आसपास की जलवायू होती है, जो पवन बहती है, जो पानी होता है, जिस प्रकार का भी ह हमारे आşपास का प्राकृतिक माहूल होता है वो सभी भहतिक तत्यों के अंतरगत आते हैं दूसरा होता है ओर्जा तत्यों समु हमारे आशपास होता है प्राकृतिक वो सब उर्जा तत्त्यों समूल के अंतरगत आता है। और तीसरा जो जैवतत्यौ समूल के अंतरगत, यानि हमारे आसपास जितनी भी वनरसपतियां पाई जाती हैं और जितनी भी जीवजन्तु होते हैं वो सभी बालक के विकास को कहीं न कहीं किसी न किसी रूप से प्रभावित करती हैं और जब यह प्रभावित करती है तो बच्चा जब धीरे-धीरे बड़ा होता है तो उसके शारिरिक मानसिक हर एक चीज पर उसका कहीं न कहीं प्रभाव पढ़ता है, तो चलिए अब बात करते हैं कि जो भौतिक परियावरण की जो प्रक्रियाएं हैं, ये प्रक्रियाएं कौन सी होती हैं, कौन सी शक्तियाँ हैं, तो इनकी बात करते हैं, भौतिक परियावरण की शक्तियाँ, इन शक्तियों द्वारा पृत्वी पर अनेक प्रकार की क्रियाएं, प्रक्रियाएं एवं प्रतिक्रियाएं होती हैं, जिसके ही कारण वातवरण के तत्व उत्पन होते हैं और इन सब का प्रभाव कहीं न कहीं बच्चे के विकास पर भी पढ़ता रहता है। अब ये शक्तियां कौनसी होती हैं? इसको देखते हैं, ये जो शक्तियां होती हैं, यानि कि जो कुछ हमारे परियावरण में प्राकृतिक तृष्टिकोंड से हो रहा है, जैसे कि सौर तत्व है, पृत्वी का घूमना है, पृत्वी की जो दैनिक पारिभ्रमान होता है, गत परियावरण में प्राकृतिक द्रिष्टिकोंड से जितनी भी क्रियाएं हो रही हैं, जितनी भी शक्तियां हैं, ये सब कहीं न कहीं बच्चे के विकास को प्रभावित करती हैं। जो जो प्रक्रियाएं, जैसे कि अगर आप कहीं समुद्र तट के किनारे रहते हों या नदी के किनारे रहते हों, तो कभी आपने देखा होगा कि नदी का कटा होने लगता है, नदी के किनारे की मिटी अपने आप कटने लगती है, खेतों के किनारे भी, लेकिन ये सारे चीज होती हैं जो कि बच्चे के विकास को प्रभावित करती है कि कितना वो पर्यावरण के नजदीक है पर्यावरण में होने वाले दिन प्रति दिन की जो प्रक्रियाएं होती है उनको वो कितना महसूस कर पाता है ये सब बच्चे के जीवन को कहीं न कहीं प्रभावित करती है कहीं भी कोई परिवर्तन नहीं कर सकता है। दूसरा जो प्रकार होता है, वो होता है सांस्कृतिक तथा मानवीय परियावरण। सांस्कृतिक और मानवीय परियावरण की जब हम बात करते हैं, तो इसमें वो सारे चीजें आती हैं जो मनुश्य अपनी आवशक्ताओं के अनुरूप जिसमें संचोधन करता है और परिवर्तन करता है और उसी प्राकृतिक परियावरण को पूरा परिमार्जित करके वो अपने लिए एक परियावरण बना लेता है क्योंकि मनुश्य को इस धर्ती पे रहना है उसको अपनी जो आवशक्ताओं है उनको पूरा करना है तो ये परिमार्जन अती आवशक होता है लेकिन जब ये परिवर्तन वो करता है तो कहीं न कहीं वो प्रकृति के साथ छेर चाड़ करता है इसीने कहा भी गया है कि प्रकृ प्रकृति का उपयोग करो उपभोग नहीं उपभोग यानि हम जरूरत से ज़्यादा छेड़चाड करेंगे तो वही प्रकृति हमें कहीं न कहीं नुकसान करने लगती है तो यह जो हम प्रकृति के साथ अगर छेड़चाड करते हैं तो इसकी शिक्षा हमें बच्पन से और परियावरण के छरण से होने वाले नुकसान ये क्या होते हैं ये बताना बहुत ज़रूरी है क्योंकि बच्चे का शारिरिक, मानसिक, हरीक उस स्वास्ते पे उसका कहीं न कहीं इस परियावरण के सरक्षण और छरण दोनों का ही प्रभाव पड़ता है अब इसे जो जब हम सांस्कृतिक और मानविय परियावरण की बात कर रहे थे तो वर्तमान में जब हम इसको कहते हैं तो कई बार इसके लिए हम शब्द जो प्रयोग करते हैं वो प्राविधिक परियावरण भी कर सकते हैं क्योंकि ये मानव द्वारा निर्मित होता है, मानव अपने सामाजिक जो उसका दाइरा होता है, उसके अनुरूप इन चीजों को बना लेता है, और वर्तमान में क्योंकि हम प्राविधिक बहुत सारे जो सूचना और संचार के माध्यम हैं, उनका प्रेयोग अत्यधिक करने लग गए हैं, तो ये सारी चीजों के कारण भी हम इसको प्रावधिक परियावरण भी कहते हैं, दूसरा, जो सांस्कृतिक और मानविय परियावरण जो गठित करता है मनोश्य, उसमें मानव अपनी विशिष्ट सुविधाओं की आवशक्ता के अनुरूप, शोथ वो प् देहनों की आवशक्ता पड़ती, यानि हमारी देहनिक क्रियाओं के लिए कुछ-कुछ ऐसी चीजें होती हैं, जो कि मनुष्य जिनका आविशकार करता है और फिर उनको उपियोग में लाता है, लेकिन ये मनुष्य जब उपियोग करता है तो ये आवशक नहीं है कि वो के सांस्कृति को नुकसान न हो, तो इन सब बातों का ध्यान रखते हुए मनुष्य अपने लिए जो एक पर्यावरण बनाता है, वो सभी उसके सांस्कृतिक और मानवी पर्यावरण के अंतरगत आता है, अब हम बात करते हैं, जो सांस्कृतिक और मानवी पर्यावरण होता ह उसके भी तीन तत्व होते हैं, जैसे इसमें पहला आता है सांस्कृतिक शक्तियां और दूसरा है सांस्कृतिक प्रक्रियां, तीसरा सांस्कृतिक तत्व, आइए इसको थोड़ा विस्तार से जानने का प्रयास करते हैं, कि जो सांस्कृतिक शक्तियां होती हैं, वो क्या हैं? सांस्कृतिक शक्तियों के अंतरगत मानव स्वयम एक भागोलिक घटक के रूप में होता है यानि जो उसकी जनसंख्या होती है, जनसंख्या का जो वितरण होता है उस जनसंख्या में कितने इस्त्री हैं, कितने पुरुष हैं, उसका अनुपात कितने आयूवर्ग के कितने लोग हैं ये सारी बातों का ध्यान रखना है ये सारी चीजें सांस्कृतिक शक्तियों के अंतरगत आती हैं और ये एक एक घटक एक चीज जैसे जिसमें की बनुशे भी उसका एक घटक होता इन सभी को सांस्कृतिक शक्तियों के अंतरगत शामिल किया जाता है अब बात करते हैं कि सांस्कृतिक प्रक्रियाएं क्या होती हैं सांस्कृतिक प्रक्रियाएं में वे सभी कारे समलित होते हैं जिसके द्वारा मानव और मानव समू पर्यावरन से सामंजस से इस्थापित करने का प्रयास करता है या करता है यथा संभव उसको पो प्रेयाश करता है, आपने चोटे चोटे समूह बना के बड़े समूहों में शामिल होने का प्रेयास करता है। वहां की माननेताएं, जो बच्चों को हम संस्कार देते हैं, जो विवा की प्रथाएं होती हैं, वहां पे रहने के लिए कुछ कानून व्यवस्थाएं होती हैं, विद्यालय होता है, प्रेस है, कार्यालय, यह सारी चीजें क्या है, मनुष्य ने अपने लिए कुछ तत्व ब बनाता है ये कही न कहीं जब बच्चा बड़ा होता है उसका विकास होता है तो ये सारी चीजों का प्रभाव बच्चे पर पड़ता है जैसे कि मनुष्य के द्वारा बनाए हुए व्यवसाय, उद्योग, राजनेतिक संस्थाएं, चैक्छिक शंस्थाएं, सांसकृतिक प्र हम छोटे-छोटी नहरे बना लेते हैं कि अपने उपयोग के लिए फसले अच्छी हों, इसके लिए हम वहाँ से पानी का कटाव बदल देते हैं, पशुपालन के लिए हम कुछ विवस्थाएं करते हैं, तो ये सब मनुष्य क्या करता है? स्वयम के जीने के लिए प्राकृतिक चीजों को किसी तरह से थोड़ा-थोड़ा सा परिमार्जित करता है, और स्वयम के लिए विवस्थाएं बनाता है, तो ये सारी चीजे हमारी सांस्कृतिक परियावरण को कठित करती हैं, अब बात करते हैं जो हमारा तीसरा परियावरन होता है वो है हमारा जैव परियावरन जैव परियावरन यानि कि जितनी भी वनस्पतियां जितनी भी जीव जन्तु हमारे आसपास रहते हैं वो किसी न किसी प्रकार से हमको प्रभावित करते हैं और हमको वो प्रभावित कैसे करते हैं जैसे आपने देखा होगा कि जो वर्तमान यूग में जो फ्लैट्स में बच्चे रहते हैं या जो बच्चे किसी ऐसे परियावरण में रहते हैं जहांपे की पेड़ पौधों के अधिकता है तो आप स्वयम ही ये देख सकते हैं कि दो पतियां जो प्राकृतिक जो हमें लाब होते हैं वो हमारे आसपास अगर जितनी ज्यादा होंगी वो उतना ही प्रभावित बच्चे के विकास को करेंगी जीव जन्तु कि अगर हम बात करें तो जीव जन्तु कुछ हमारे बहुत ज्यादा हमारे लिए लाबकारी होते हैं और कुछ होते हैं जो कि मनुष्यों से थोड़ा दूर रहते हैं, लेकिन फिर भी वो किसी न किसी प्रकार से मनुष्यों के लिए लाबकारी होते हैं। अब हम बात करते हैं आगे इसकी चर्चा करते हैं कि जो हमारा परियावरण का स्वरूप होता है वो दो तरह का होता है एक होता है अनुकूल और दूसरा होता है प्रतिकूल अनुकूल जो परियावरण होता है वो जीवधारी के अस्तित्तु की रक्षा, विकास और पुनरु अब आईए चर्चा करते हैं जो हमने परयावरण के आपको विभिन प्रकार बताए थे उन प्रकारों के कि ये प्रकार किस तरह से बच्चे के विकास को प्रभावित करते हैं तो पहला प्रकार जो हमने बताया था जिसकी बात आप से की थी कि प्राकृतिक या भौतिक पर्यावरन कि ये बालक के विकास को कैसे प्रभावित करता है इसमें हम देखते हैं कि जो पर्यावरन जो प्राकृतिक रूप से हमको मिला है अब इसमें होता क्या है कि जो मनुष्य की जो क्रिया कलाब हैं वो कहीं न कहीं जिसको कि हमने कहा कि जब बच्चे को हमें क्योंकि बाल विकास की बात कर रहे हैं तो बच्चे को ये बताना अति आवशक है कि जो मनुष्य क्रिया कलाब करता है वो हमारे विकास को हमारे जीवन के जो भी हमारा सारीरिक स्वास्ते है जो मांसिक स्वास्ते है उसको प्रभावित करता है इसका एक उधारन हम दे सकते हैं जैसे कि हम बहुत छेजहार या कह सकते हैं कि वायू को हम जरुत से ज उसमें oxygen की मात्रा बहुत अधिक होती है, वो हमको बहुत लापकारी होती है, हमको कहीं न कहीं हमारे शारिरिक और मानसिक स्वास्ते की व्रद्धी करती है, लेकिन अगर इसमें बहुत छेड़ चाड़ होगी, यानि इसमें प्रदूशन की मात्रा बढ़ जाएगी, तो सांस मुश्किल हो जाएगा, हमारे शरीर के अंदर oxygen की कमी होती जाएगी, और यदि किसी भी बच्चे के शरीर में oxygen की कमी होती जाएगी, तो वो बहुत सारे ऐसे रोगों को पैदा करती है, जिससे की बच्चे का विकास रुख सकता है, इसी प्रकार से जो बहुत सारे आवास बन रहे हैं, यानि आवास बनने के लिए क्या करता है मनोश्य, जो प्राकृतिक जो हमारे पास भूमी है, उसको हटा के वहाँ पे इंट पत्थर की दिवालें खड़ी करता है, भवन बनाता है, तो कहीं न कहीं जो हमारा प्राकृतिक परियावरण है, वो धीरे धीरे और हमारे आसपास एक जिसको कहते हैं कि एक artificial या जिसको कहते हैं कि अस्वाभाविक सी चीजे जनम लेने लगती हैं और इनका प्रभाव कहीं न कहीं हमारे जीवन शाली में जीवन में पढ़ने लगता है अब इसी के आगे अगर हम बात करें ये तो था हमारा जो प्राकृति करती हैं दूसरा है हमारा कि जो हमारा सांस्कृतिक और मानविय परियावरण है ये बालक के विकास को किस प्रकार से प्रभावित करता है अब देखे सांस्कृतिक और मानविय परियावरण यानि कि जो मनुष्य द्वारा स्रजित किया जाता है अब मनुष्य द्वारा कैस पडोस है, मोहला है, जितना भी आसपास का जो परिवेश होता है, ये सारी चीजें, यानि जो सामाजिक रिष्टे, हमारे परिवार के रिष्टे, हमारे समाज के रिष्टे, ये कहीं न कहीं बच्चे के विकास को प्रभावित करती हैं, कैसे प्रभावित करती हैं? जैसे कि अगर माता-पिता में जगड़ा होता है, तो प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से बच्चे के विकास को वो कहीं न कहीं प्रभावित अवश्य करेगा, इसलिए कहा जाता है कि घर का महाल एक सोहार्द पूर्वक महाल होना चाहिए, इसी प्रकार से विद्याले का महाल बहुत ही खुश्णुमा होना चाहिए, बच्चे के अनुकूल होना चाहिए, बच्चे की रुचियों का जहां ध्यान रखा जाता हो, क्योंकि जो ये बाले अवस्था होती है, ये खेल, संगीत, कला, इनके माध्यम से सिखने और सिखाने की उम्र होती है, इसलिए ये अति आवश्यक है कि जो मानव द्वारा निर्मित जो भी माहौल है, जो भी परियावरण है, वो माहौल बच्चे को बहुत ही अच्छा दिया जाए, बच्चे के अनुकूल हो, बच्चे उसमें सामन जस्य कर सके, इससे बालक के विकास पर बहुत अधिक प्रभाव पड़ता है। अब आप देख सकते हैं, जैसे कि इसमें परिवार, समुदाय और विद्याल है। किस प्रकार से बच्चे के विकास को अगर प्रतिक इस्थान का जो परियावरण है, वो खुशनुमा है, बच्चा उसमें बहुत अच्छा सामन जस्य कर पाता है, तो कहीं न कहीं उसकी चा अब आते हैं हम लोग परियावरण का जो बाल विकास पर प्रभाव पड़ता है, उस पे जैविक परियावरण की क्या भूमिका होती है, जैविक परियावरण की इस प्रकार से उसको प्रभावित करता है, जैविक परियावरण की जब हम बात करते हैं, तो आपको बताया थाकि जो आसपास की वनस्पतियां है, जीव जन्तु हैं, ये किसी न किसी प्रकार से बच्चे को भी प्रभावित करती हैं और साथ में जो जैविक रूप से जब हम बात करते हैं, जैसे लिंग की जो लड़का है या लड़की है, इसका भेद विभिनता हैं अगर हम इसके सोच में या इसकी बाचीत में बहुत अंतर करने लगते हैं, तो ये भी बच्चे के विकास को कहीं न कहीं प्रभावित करता हैं जैसे कि हर समय बोलना तुम लड़की हो, तुम ये करो, तुम लड़का हो, तुम ये करो, तो इस तरह की चीजे क्या हैं, बच्चे में कहीं न कहीं एक ग्रंथी पैदा करते हैं, कि ऐसा क्यों, क्योंकि अगर आप बच्चे को किसी भी प्रकार का इस तरह का कोई बात कह र अब इसके अत्रिक्त, जितने भी पर्यावरन थे, इनकी जो हमने बात करी, इसमें देखें कि कि किस प्रकार से बच्चे के शरीर पे कैसे प्रभआव पड़ता है इन चीजों का यानि कि जब हम कहते हैं कि बच्चे पे प्रत्यक्श रूप से हर पर्यावरन का परभाव पड उसके आसपास का सांस्कृतिक परियावरण अच्छा होगा, जैविक परियावरण अच्छा होगा, तो बिल्कुल ये इस पे शत पृतिशत कहा जा सकता है कि बच्चे के शारिरिक स्वास्ते पे इसका हमेशा अनुकूल प्रभाव पड़ेगा, बच्चा स्वास्थ रहेगा बच्चे की कद काथी, रंग रूप, हर चीज का प्रभाव, आपने देखा इसके बहुत अच्छा उधारण है कि जब हम अगर हम पहाडों का द्रश्य ले लें या पहाडों की बात करें तो वहाँ क्योंकि प्राकृतिक चीजें बहुत अधिक हैं, तो कहीं न कहीं बच्चे के शारीरिक गठन पर भी इसका प्रभाव पढ़ता है बच्चा स्वस्थ अधिक रहता, जितना वो प्राकृतिक के नजदीक रहेगा, उतना वो स्वस्थ होगा बच्चे के घर का माहौल, समुदाय का माहौल, आसपडोस का माहौल, विद्यालय का माहौल, जितना अधिक होगा, उसका शारीरिक स्वास्थ भी उतना ही अच्छा होगा इसी प्रकार से जो बालक का जो अगर हम कहते हैं कि जिस तरह की मिटी होती है उस तरह की कदकाथी भी हो जाती है ये एक उक्ती है और इसलिए कहा जाता है कि मिटी यानि वहां की जलवायू वहां का प्राकृतिक वातावरन वो कहीं न कहीं बच्चे के शारिरिक गठन को शार एंखों का रंग है तुच्छा है इन सब परबिभत आपनीक जहां पर है प्रदूशन की मात्रग अधिक होती है तो बालों में आंखों में कहीं न कहीं इन चीजों को वह ने प्राभावध करती है और जितना जादा प्रदूशन एतना हमारे जो शरीर की चीजें है शारिरिक चीजें हैं कहीं न कहीं वो प्रतिकूल प्रभाव डालती हैं, तो बच्चे के लिए ये अति आवशक है कि बच्चे का शारिरिक स्वास्ते अच्छा रहे, तो अभी हमने आपसे बात की थी कि शारिरिक स्वास्ते, अब बात करते हैं कि मानसिक्ता पर क्या प्रभा पर्भाव पड़ता है उसकी बौधिक छमता उसका सामनजस्य उसकी जितनी भी मानसिक क्रियाएं होती हैं उस पे अनुकूल वातावरण का अनुकूल प्रभाव पड़ेगा और प्रतिकूल परियावरण का उसके मानसिक स्वास्थे पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ेगा ब इसका भी कहीं न कहीं हमारे जितने परियावरण हैं, उसका प्रभाव पढ़ता है, आर्थिक कैसे कह सकते हैं? जिसे कि जिन इस्थानों पे प्राकृतिक संसाधन बहुत अधिक होते हैं, वहां का जो समू होता है, वहां के जो मनुष्य होते हैं, वो कहीं न कहीं आर्थिक र भी सामाजिक जीवन पर प्रभाव पड़ता है इसके लावा गतियों पर प्रभाव यानि मुमेंट अगर हम कहलें कि जो पहाडी छेत्रे हैं वहां का अगर हम अपने मस्तिश्क में लाएं तो क्योंकि वहां पर इतना असान नहीं होता है एक स्थान से दूर स्थान पर जाना तो वो कहीं न कहीं बच्चे की जो आप कह सकते हैं कि अगर उसको शैक्षिक रूप से उसको बहुत सबल बनाना है तो विद्यालय या तो पास में हो या उसके लिए जाने के उचित साधन हो तो ये कहीं न कहीं जो प्राकृतिक परियावरण है उसका प्रभाव उसके शैक प्रकार से करना चाहिए कि वो अनुकूल हो सके बच्चे के लिए, बच्चों की गती पर प्रभाव न पड़े, वो अपनी एक सही गती से कारे करता रहे। उसमें ये जरूर से ध्यान देना चाहिए कि बच्चे की एक उचित समय सारणी का ज्यान देना चाहिए बच्चे को। उचित समय सारणी का मतलब क्या है कि प्राया देखा गया है कि आज के जमाने में सभी के पास समय की कमी होती जा रही है व्यस्तता बढ़ती जा रही है माता पिता के पास समय कम होता है तो बच्चा भी अपनी समय सारणी उसी के अनुसार कर देता है तो इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि बच्चे की समय सारणी प्राकृतिक जो प्रकृति ने हमको उपहार दिये हैं जैसे कि सूरज समय पे उखता है, सूरज का अस्त समय पे होता है यानि इसके पीछे कोई न कोई कारण होता है कि जब रख्रति नियम से चलती है तो मनुष्य को भी अपना समय सारणी और अपना जीवन एक समय बद्ध तरीके से जीना चाहिए जिसके शिक्षा का कर्तव्य है कि हम बच्चों को ये ज्ञान दें कि सही समय पे उठें और सही समय पे सोएं जिससे कि उनका शारिरिक और मानसिक स्वास्ते अच्छा रह सकें शिक्षक का ये कर्तव्य है कि बच्चों को खोजबीन करने के लिए और जीवन के सच्चे अनुभवों के लिए समय और इस्थान उपलब्ध करवा है. देखे प्राकृतिक जो परियावरण होता है बच्चे को सिर्फ कहके शाब्दिक रूप से हम कभी भी चीजों का ज्यान नहीं करवा सकते हैं. बच्चे का अगर मन है उसको मिट्टी में खेलने देना चाहिए उसका मन है कि उसको जंगल में जाना है उसको जाने देना चाहिए उसको मन है पेड़ पौधों को छूना चाहता है उसको छूने देना चाहिए ये सारी चीजें बच्चा जब अनुभ करना चाहिए कि जितना भी आसपास का संगसार है उसको स्वाभाविक तरीके से बच्चा शीख सके बच्चे में एक इक्षा जागरित हो सके ये सारी चीजों का प्रयास जरूर से करना चाहिए प्रादम्भिक वर्षों में अधिगम बच्चों की अभिरूचियों और प्रदान करना ये शिक्षक का कर्तव्य होना चाहिए क्योंकि जब बच्चा स्वयम को खुल कर अभिव्यक्त कर पाएगा तभी उसका एक अच्छी रूप में विकास हो पाएगा और इन सब बातों को करने के लिए शिक्षक की एक बहुत ही महत्वपोन भूमिका होती है जो क आप एक शिक्षक के रूप में कर सकते हैं धन्यवाद